नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Youth Education Centre में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में COMPUTER के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पर पढ़ने वाले हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होगा। तो वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा क्या है? पहला प्रश्न कह रहा है कि COMPUTER का हिंदी में नाम क्या है? तो COMPUTER का हिंदी में नाम है संगणक। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दो है, COMPUTER का पितामह किसे कहा जाता है? तो COMPUTER का पितामह चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन, COMPUTER के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? COMPUTER के विकास में सर्वाधिक योगदान जॉन वॉन न्यूमैन का है। किसका? जॉन वॉन न्यूमैन का है। अगला प्रश्न है, आधुनिक COMPUTER का आविष्कार सर्वप्रथम कब हुआ था? तो आधुनिक COMPUTER का आविष्कार सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर पाँच है, COMPUTER के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? तो COMPUTER के क्षेत्र में महान क्रांति सन 1960 ईस्वी से आई। अगला प्रश्न है, COMPUTER साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो COMPUTER साक्षरता दिवस 2 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सात है कि भारत में नई COMPUTER नीति की घोषणा कब की गई थी? भारत में नई COMPUTER नीति की घोषणा नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित प्रथम COMPUTER का नाम क्या है? तो भारत में निर्मित प्रथम COMPUTER का नाम सिद्धार्थ है और इसका निर्माण इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने किया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर नौ है, भारत का प्रथम कंप्यूटरकृत डाकघर कहाँ स्थित है? तो ये है आपके नई दिल्ली में भारत का प्रथम कंप्यूटरकृत डाकघर। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दस है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाले प्रथम भारतीय समाचार पत्र है। तो जो इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला प्रथम भारतीय समाचार पत्र कौन था? तो द हिंदू था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर ग्यारह है, इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाले प्रथम भारतीय पत्रिका कौन सी है? तो पत्रिका जो है आपकी इंडिया टुडे है। समाचार पत्र द हिंदू है और पत्रिका पूछेगा भारतीय पत्रिका तो इंडिया टुडे है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बारह है, COMPUTER मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तो COMPUTER आपके तीन प्रकार के होते हैं, एक डिजिटल COMPUTER होता है, एक एनालॉग COMPUTER होता है और एक आपका हाइब्रिड COMPUTER होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तेरह कि विश्व के, के प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल COMPUTER का नाम क्या है? तो एनियक है। विश्व के डिज-, इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल COMPUTER का नाम क्या है? एनियक है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चौदह है, विश्व का सबसे बड़ा COMPUTER नेटवर्क का नाम क्या है? तो वो है इंटरनेट। विश्व का सबसे बड़ा COMPUTER नेटवर्क इंटरनेट है। अगला प्रश्न है, एक किलोबाइट अर्थात केबी में कितना बाइट होता है? तो एक किलोबाइट में एक हज़ार चौबीस बाइट होता है। कितना होता है? एक हज़ार चौबीस बाइट। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सोलह है, एक मेगावाट अर्थात एम बी, एक एम बी में कितना किलोबाइट होता है? तो एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होता है एक एम बी में, एक अर्थात एक मेगाबाइट में। अगला प्रश्न है कि एक गीगाबाइट अर्थात जीबी, एक जीबी में कितना मेगाबाइट होता है? तो ये होता है आपके एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट, एक जीबी में एक हज़ार चौबीस मेगाबाइट होता है। अगला प्रश्न है, जब किसी नेटवर्क का इंटरनेट धारक अन्य नेटवर्क के साथ जुड़ता है तो उसे क्या कहते हैं? गेटवे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गेटवे कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर उन्नीस है, COMPUTER के प्रथम पत्रिका है, तो COMPUTER के प्रथम पत्रिका है COMPUTER एंड ऑटोमेशन। कौन सी? Computer and automation. प्रश्न नंबर बीस है, COMPUTER में प्रोग्राम की सूची को कहा जाता है, तो COMPUTER के प्रोग्राम में सूची को क्या कहा जाता है? मेनू कहा जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर इक्कीस है, विश्व का प्रथम व्यवहारिक डिजिटल COMPUTER कौन था? विश्व का प्रथम व्यवहारिक डिजिटल COMPUTER आपका यूनिवेक था, यूनिवेक था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर बाईस है, ए एल यू का फुल फॉर्म होता है, ए एल यू का full form arithmetic logic unit होता है। ए एल यू, ए से अर्थमेटिक, एल से लॉजिक, यू से यूनिट होता है। सी पी यू का फुल फॉर्म क्या होता है? तो सी पी यू का सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सी से सेंट्रल हो गया, पी से प्रोसेसिंग हो गया और यू से यूनिट हो गया, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला है, ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ईमेल का फुल फॉर्म होता है electronic mail. S T M L का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एच टी एम एल का फुल फॉर्म होता है high text markup language. S से हाई हो गया, टी से टेक्स्ट हो गया, एम से मार्कअप हो गया, एल से क्या हो गया? लैंग्वेज हो गया। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर छब्बीस है, लान का फुल फॉर्म होता है, तो लान का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। एल से लोकल हो गया, ए से एरिया हो गया और एन से नेटवर्क हो गया। R A M RAM, RAM का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रैम का रैंडम एक्सेस मेमोरी, आर से रैंडम हो गया, ए से एक्सेस और एम से मेमोरी। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रोम का, रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी। आर से रीड हो गया, ओ से ओनली हो गया, एम से मेमोरी हो गया। अगला प्रश्न है, वान का फुल फॉर्म क्या होता है? तो वान का होता है वाइड एरिया नेटवर्क, डब्ल्यू से वाइड हो गया, ए से एरिया हो गया और एन से नेटवर्क हो गया। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू का फुल फॉर्म का होता है वर्ल्ड वाइड वेब। क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है, तो अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।